Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं फिशर हाइपोथेसिस को। MECE 004 का ये आपका टॉपिक है, ये optional subject है आपका nd year का, रिपीटेड टॉपिक है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फिशर इफेक्ट को ही फिशर हाइपोथेसिस कहा गया है, ठीक है। तो पढ़ते हैं कि क्या है ये। The Fisher effect a hypothesis developed from an economic theory by Fisher. तो वो फिशर इफेक्ट कैसे नाम पड़ा कि ये हाइपोथेसिस किसने डेवलप करी थी, एक इकोनॉमिक थ्योरी से किसने, फिशर ने करी थी, तो इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, फिशर हाइपोथेसिस या हम फिशर इफेक्ट कहते हैं। 1930 में करी थी। तो ये फिशर इफेक्ट क्या बताता है कि जो रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो क्या है, as the difference between the nominal rate of interest, किसका डिफरेंस है वो, नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट का और एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन का, ठीक है। कि रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट किसका डिफरेंस है, नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट और expected rate of inflation. The most common form of this relationship express that expected nominal rate of return of asset as a summation of expected rate of inflation and the expected rate of real return. तो हम इसके, और रिलेशनशिप अगर हम इसको एक्सप्रेस करना चाहते हैं एक्सपेक्टेड फॉर्म में, ठीक है, तो expected nominal rate of return जो है किसका, असेट का, वो किसका समेशन है भाई। इसमें स्टार्टिंग में क्या बोला है कि जो रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो क्या है, नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट और एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन का डिफरेंस, ठीक है। अब यहाँ पे एक मोस्ट कॉमन फॉर्म में क्या बोला गया है इसकी कि जो expected nominal rate of return है, ठीक है, तो वो क्या है, सम है rate of real rate of interest और एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन का, ठीक है, एक्सपेक्टेड रेट ऑफ इन्फ्लेशन का। भैया यहाँ माइनस में, उधर रेट, रियल रेट के पास जाके प्लस में हो जाएगा, तो इस फॉर्म में यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। The Fisher effect implied that expected nominal rate on asset should provide a complete hedge against inflation. तो यहाँ पे फिशर ने क्या बोला है कि जो एक्सपेक्टेड नॉमिनल रिटर्न है, ठीक है, असेट पे, वो कैसा होना चाहिए, जो कंप्लीट क्या दे, हेज दे, किसके अगेंस्ट, इन्फ्लेशन के। अगर ये केस पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है, ठीक है, if this is, this is the case, a positive relationship is expected between stock return. अगर ये केस ऐसा होता है, ठीक है, कि भाई जो एक्सपेक्टेड नॉमिनल रिटर्न है असेट पे, ठीक है, वो पूरा हेज प्रोवाइड कर रहा है किसके अगेंस्ट, इन्फ्लेशन के अगेंस्ट, तो पॉजिटिव रिलेशनशिप होगा किसके बीच में, जो क्या होगा, स्टॉक रिटर्न और इन्फ्लेशन के बीच में, ठीक है। एक्सपेक्टेड जो रिलेशनशिप होगा, पॉजिटिव रिलेशनशिप होगा, वो किसके बीच में, स्टॉक रिटर्न और इन्फ्लेशन के बीच में, which implies that investor compensated for the loss in purchasing power due to inflation. तो इसका मतलब क्या है कि अगर स्टॉक रिटर्न और इन्फ्लेशन के बीच में पॉजिटिव रिलेशनशिप है तो जो भी इन्वेस्टर है, ठीक है, उनको कंपनसेट किया जाएगा कि जो भी लॉस हो रहा है उनको परचेजिंग पावर में, किसकी वजह से, इन्फ्लेशन की वजह से। भाई इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो उनकी परचेजिंग पावर क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है, तो लॉस हो रहा है यहाँ पे।
तो भाई परचेजिंग पावर क्या है कि भाई आप पहले कोई चीज़ परचेजिंग पावर क्या भाई हम कितना सामान खरीद सकते हैं, हमारे हाथ में जितना भी पैसा है उससे हम कितना सामान खरीद, इन्फ्लेशन में क्या होती है, चीज़ें महँगी हो जाती है। कोई चीज़ हमें पहले दस की मिल रही थी अब वो बीस की मिल रही है, क्वालिटी क्वांटिटी वही है, लेकिन इन्फ्लेशन की वजह से उसके दाम बढ़ गए हैं। फिशर ने प्रपोज करा था कि जो रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट है, रियल इंटरेस्ट रेट है, ठीक है, वो इंडिपेंडेंट है मॉनेटरी मेजर से, जिसे हम क्या नाम दिया गया, Fisher hypothesis. Therefore nominal rate, nominal interest rate will adjust to accommodate any change in expected inflation. अब इसका डेरिवेशन हम देख लेते हैं। जो नॉमिनल रेट है, ठीक है, इनके बीच में जो रिलेशनशिप बताया गया है, तो नॉमिनल रेट जो है वो क्या है, अकाउंटिंग इंटरेस्ट रेट क्या बताता है, the percentage by which the amount of dollar या अदर करेंसी, कोई भी करेंसी है, own by borrower to a lender grows over time, कि भाई यहाँ पे वो परसेंटेज, ठीक है, उस, आ, आ, उसकी किसकी कोई भी करेंसी है, ठीक है, जो किसने ली है, बोरोवर ने ली है, ठीक है, ऑन बाय बोरोवर, बोरोवर के पास है, किससे, लेंडर से, वो क्या एक टाइम के बाद क्या हो जा रही है, बढ़ जा रही है। और रियल इंटरेस्ट के रेट क्या है, real interest rate is the percentage by which real purchasing power of the loan, तो रियल परचेजिंग पावर जो है लोन की वो बढ़ जाती है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि real rate interest rate is the nominal interest rate adjusted for the effect of inflation. तो जो अदर वर्ड्स में हम कह सकते हैं जो real rate of real interest rate है वो क्या है, नॉमिनल इंटरेस्ट रेट है जो एडजस्टेड होता है किसके लिए, किसकी वजह से, इन्फ्लेशन के इफेक्ट की वजह से, किसके, किसके ऊपर, परचेजिंग पावर पे, ठीक है, जो आउटस्टैंडिंग लोन पे है, purchasing power of the outstanding loan. दो और तो रिलेशनशिप बिटवीन हम पढ़ चुके हैं, नॉमिनल इंटरेस्ट रेट मैं आपको बता चुकी हूँ कि क्या है, ये है हमारी फिशर इक्वेशन, फिशर ने जो दी थी, आर है हमारा रियल इंटरेस्ट रेट, आई है हमारा नॉमिनल इंटरेस्ट रेट और पाई, ठीक है, pi to the power E लिखा है, तो ये क्या है हमारा एक्सपेक्टेड इंटरेस्ट रेट, ठीक है। अब जो इक्वेशन है is an approximation, however the difference with the correct value is small as long as the interest rate and the inflation rate is low. तो यहाँ पे जो करेक्ट वैल्यू होगी वो स्मॉल होगी जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन रेट क्या होगा, लो होगा, ठीक है। तो जब इंटरेस्ट रेट जो है वो लो है और इन्फ्लेशन रेट भी लो है, तो जो इनके बीच का डिफरेंस है वो क्या होगा, स्मॉल होगा। तो जो discrepancy become large if either the, तो अगर नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट और इन्फ्लेशन रेट हाई है तो जो डिफरेंस है वो जाहिर सी बात है हाई होगा। तो एक्यूरेट इक्वेशन जो है यहाँ पे कंटिन्यूस इसकी कंपाउंडिंग में जो कंटिन्यूस कंपाउंडिंग है वो ये है one plus I equal to one plus R into one plus pi to the power E. और इन सब का हमें पता आई मतलब नॉमिनल इंटरेस्ट रेट है, आर रियल है और पाई हमारा एक्सपेक्टेड रेट है किसका, इन्फ्लेशन का। तो if the Real rate is assumed to be constant, हमने रियल रेट को कांस्टेंट मान लिया है, ठीक है, इसमें कोई चेंज नहीं आ रहा है। तो जो नॉमिनल इंटरेस्ट रेट है must change point for point when pi rises और फॉल। तो जो नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो किसके हिसाब से चेंज होगा, जो पाई की वैल्यू है अगर वो बढ़ रही है, ठीक है, या फिर घट रही है। The Fisher effect state that there will be one for one adjustment of the interest rate, uh, nominal interest rate to the expected. तो वन टू वन एडजस्टमेंट होती है, वन फॉर वन एडजस्टमेंट होती है, ठीक है। फिशर इफेक्ट ये कहता है नॉमिनल इंटरेस्ट रेट टू, ठीक है, किससे, एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन रेट में, क्योंकि किसके ऊपर इसके चेंज होगा nominal interest rate, inflation rate से। The implication of the conjectured constant real rate is the monetary event such as monetary policy action will not affect the real economy. तो यहाँ पे क्या है कि जो कांस्टेंट रियल रेट है, ठीक है, तो अगर हम देखें इसमें तो मॉनेटरी पॉलिसी का जो एक्शन होगा, मॉनेटरी पॉलिसी टूल हम पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पे रियल इकॉनमी में उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा। एग्जाम्पल दे रखा है no effect on real spending by consumer on, तो यहाँ पे जो उसकी रियल स्पेंडिंग है एग्जाम्पल लिया गया है कंज्यूमर की, किस पे, जो कंज्यूमर ड्यूरेबल गुड्स होते हैं, ठीक है, और या फिर हम ये बोल सकते हैं एक बिजनेस बाय कर रहा है मशीनरी और इक्विपमेंट, तो इन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये था आपका फिशर इक्वेशन या फिशर इफेक्ट या फिशर हाइपोथेसिस। आई होप आपको क्लियर हो गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.